गुड मॉर्निंग बच्चो आज हम गडित में पार्ट साथ अनुक्रमानुपाती एवं व्यूत क्रमानुपाती विच्रण को पढ़ेंगे इसका आज हम पहला भाग पढ़ेंगे जिसमें हम अनुक्रमानुपाती विच्रण के बारे में जानेंगे बच्चो, आज का जो हमारा टॉपिक है अनुख्रमानूपाती विचरण या फिर हम कहले विचरण यह टॉपिक हमारे दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ है हमारे दैनिक जीवन में ऐसी कई घटनाय होती है या ऐसी करीब परिस्थितिया हम देखते हैं जहां पर विचरण होता है तो आईए सबसे पहले समझते हैं कि विचरण क्या होता है गडित में किनी दो सम्मंधित राशियों में से एक राशी का मान बदलने पर यदि दूसरी राशी का मान भी बदलता है तो हम उसे विचरण कहते हैं यदि पहली राशी बढ़ती है तो दूसरी राशी बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है पर जब पहली राशी बदल रही है और दूसरी राशी में भी परिवर्तन आ रहा है तो गडित में हम उसे विचरण कहते हैं हम अपने दैनिक रोजमर्रा के जीवन में विचरण के अनेक से उधारण देख पाते हैं जैसे बच्चो यदि हम कोई वस्तु खरीदते हैं जब हम उस वस्तु की मात्रा को बढ़ाते हैं तो उसके मूल्य में भी कही न कहीं वृद्धी होती है तो यह किसका उधारण होगा विचरण का उधारण होगा क्यों? क्योंकि एक राशी में परिवर्तन हो रहा है तो दूसरी राशी में भी साथ ही साथ परिवर्तन हो रहा है इसी प्रकार बच्चो जब वर्ष बढ़ते हैं तो उसी के साथ साथ आपकी उम्र भी बढ़ती जाती है। तो यह भी जो उधारण है वो हमारे दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ है और यह उधारण भी हमारा विचरण का उधारण है। इसी प्रकार बच्चो यदि कोई किसान खेती करता है, उसके पास कोई निश्चित मातरा में जमीन है, यदि जमीन की मातरा को हम बढ़ाएंगे, तो निश्चित ही उसमें जो फसल पैदा होती है, वो भी कहीं न कहीं बढ़ेगी। तो यह सभी उधारण हम अपने दैनिक जीवन में देखते रहते हैं, और यह सभी उधारण गडित में विचरण कहलाते हैं, बच्चों, विचरण क्या होता है, ये तो आप समझ गए, अब विचरण के ही दो भाग होते हैं, एक होता है अनुक्रमानूपाती विचरण, और एक होता है व्यूत्क्रमानूपाती विचरण, तो बच्चो सबसे पहले अनुक्रमानुपाती विचरण होता क्या है? जब कोई दो राशियां समान अनुपात में बढ़ती या घटती है वहाँ पर हम अनुक्रमानुपाती विचरण का उपयोग करते हैं अर्थार्थ पहली राशी बढ़ेगी तो दूसरी राशी भी बढ़ेगी और पहली राशी घटेगी तो दूसरी राशी भी घटेगी इसे हम कहते हैं अनुक्रमानुपाती विचरण यदि बच्चो कोई दो राशी है X और Y और इनके बीच अनुक्रमानुपाती विच्रण हो रहा है, तो हम इसे चिन्न के माद्यम से इस प्रकार से प्रदर्शीत करेंगे, यहां आप देख सकते हैं X, Alpha, Y, यहां पर अनुक्रमानुपाती विच्रण का जो चिन्न है, उसे हम Alpha से दर्शाते हैं, बच्चो अब हम जीवन में रोज देखते हैं, उन उधारणों को हम परिभाषा जो आपने समझी है, उससे जोडते हुए हम उन उधारणों को देखते हैं, जैसे बच्चो वर्षा का पानी, जितना अधिक वर्षा का पानी गिरेगा, उतना ही अधिक, जो भी हमाने पानी के स्त्रोथ हैं, जैसे नदिया, तालाब उतने ही अधिक मात्रा में वो भरते हैं तो यहाँ पर वर्षा का जल और नदियों का जो स्तर है वो दोनों ही कैसे हैं अनुक्रमानुपाती विचरण में हैं क्योंकि एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है और एक घट रहा है तो दूसरा भी घट रहा है इसी प्रकार बच्चो आप घर में जब हमारे जो रदी कागज होते हैं पुरानी कॉपियां होती है उसे हम रदी वाले को बेचते हैं तब वो जो मशीन लेके आते हैं रदी वाले आपने उसमें देखे होगा उस भार मशीन में जितना अधिक हम कागज उसमें डालते जाएंगे भार उतना ही अधिक उसका जो वजन है वो बढ़ता जाएगा तो यहाँ पर कागज की मात्रा और मशीन में जो वजन है वो एक दूसरे के क्या है अनुक्रमानूपाती है यह दोनों ही राशिया अनुक्रमानूपाती विचरण में है इसी प्रकार बच्चों आप कई बार अपने जो बचे हुए पैसे हैं वो गुल्लक में जमा करते होंगे जितनी जादा सिके हम गुल्लक में डालेंगे हमारा गुल्लक जो है वो उतनी ही जल्दी भरता है तो ये भी दोनों राशिया किसका उधारण है अनुक्रमानुपाती विचरण के उधारण है तो आप देख सकते हैं बच्चों की ऐसे ही हम अपने दैनिक जीवन में अनुक्रमानुपाती विचरण के अनेक उधारण देख पाते हैं बच्चो अब अनुक्रमानुपाती विचरण को समझने के बाद हमें एक और नया शब्द समझने की जरूरत है वो है इस्थी रांग बच्चो जिन दो चरोप में अनुक्रमाणूपाती विचरण का संबंध होता है उनके बीच का जो अनुपात होता है वो सदैव समान होता है और वो ही जो समान अनुपात है उसे हम क्या कहते हैं? इस्थी राङ कहते हैं यहाँ पर यदि आप देख सकते हैं दो राशिया X और Y, X और Y यदि अनुक्रमानुपाती विचरण में हैं, तो इनके बीच का जो अनुपात है, यानि X अनुपात Y, जिसे हम X बटे Y भी कहते हैं, इनका जो अनुपात है वो हमेशा एक समान होगा, जिसे हम किस से प्रदर् रांग होगा वो होगा K, और इसी प्रकार X के सापेक्ष जितने भी मान हैं, जैसे X1, X2, X3, X4, उसी प्रकार Y के सापेक्ष जितने भी मान हैं, Y1, Y2, Y3, Y4, इन सभी का अनुपात हमेशा एक समान आएगा, और जिसे हम किस से प्रदर्शित कर रहे हैं K से, और इसे ही हम स्थी रांग कहते हैं, बच्चों, अब हम इससे संबंधित एक प्रश्न समझ लेते हैं, अनुक्रमानुपाती विचरण से संबंधित प्रश्न आप यहां पर देख पा रहे होंगे, यदि 10 रुपे में हमें एक गुलाब मिलता है, तो 50 रुपे में हमें कितने गुलाब मि मिलेंगे, इस प्रकार का जो प्रश्न है, वो अनुक्रमानुपाती विचरण से संबंधित हैं, क्यों, क्योंकि पैसा, पैसे का मान यदि बढ़ रहा है, तो गुलाबों की संख्या भी वहां पर बढ़ रही है, यानि ये दोनों क्या है, एक दूसरे के अनुक्रमानुपा तो आईए हम देखते हैं कि इसे हम हल कैसे करेंगे 10 रुपए में बच्चो एक गुलाब मिलता है तो 50 रुपए में हमें कितने गुलाब मिलेंगे जो पैसा है जो मान रुपिय में दिया गया है उसे हम X के सापेक्ष मान लेते हैं यानी X1 बराबर 10, X2 बराबर 50 इसी प्रकार बच्चो गुलाबों की संख्या जो है उसे हम Y से प्रदर्शित करते हैं Y के सापेक्ष जितने भी मान है यानी एक जो एक गुलाब है वो Y1 कहलाएगा और 50 रुपए में कितने गुलाब आएंगे उसको हम Y2 से यहाँ पर प्रदर्शित कर रहे हैं क्यूकि ये दोनों ही राशिया आनुक्रमानुपाती विचरण के अंतरगत आते हैं इसलिए इनका जो अनुपात है वो सदार एक समान होगा यानी X1 बटे Y1 बराबर X2 बटे Y2 बराबर K होगा यानी K जो है वो इस्ती रांग है X1 का मान जब हम वहाँ पर भरेंगे X1 का मान है 10 Y1 का मान है 1 इसी प्रकार X2 की जगा पे हम 50 भरेंगे और Y2 की जगा पे हम X मान लेते हैं अब हम यदि हम यहाँ तिरियक गुणा करते हैं तो 10 का गुणा X के साथ हो जाएगा और 50 का गुणा 1 के साथ हो जाएगा इसे हम हल करेंगे X का मान हम निकालेंगे 50 का गुणा 1 से करने पे 50 आता है और X के साथ जो गुणा में है 10 वो जब पक्षांतर होगा तो वो भाग में चला जाएगा तो इस प्रकार हमें प्राप्त होगा 50 बटे 10 यानि की 5 यानि हमें 50 रुपे में कितने गुलाब मिल जाएंगे 5 गुलाब तो इस प्रकार से अनुक्रम अनुपाती विचरण से संबंधित प्रशन हम हल कर सकते हैं आईए बच्चो इस से संबंधित एक और महत्वपूर्ण प्रशन हम यहाँ पर देखते हैं प्रशन है यदि कार्डबोर्ड के दो डिब्बे 500 गन सेंटीमीटर स्थान घेरते हैं तो ऐसे 200 डिब्बो को रखने के लिए कितने स्थान की आवशक्ता हमें होगी बच्चो इस प्रशन में आपको समझ में आ रहा होगा कि जैसे जैसे डिब्बो की संख्या बढ़ती जाती है वैसे ही उनके रखने के लिए जो स्थान है वो भी बढ़ता जाता है तो यह जो स्थिती है वो कैसी स्थिती है अनुक्रमानुपात की स्थिती है तो आईए, यहाँ पर हम देखते हैं, कौन-कौन सी दो राशिया है, सबसे पहला है डिब्बो की संख्या, डिब्बो की संख्या है दो, जिसे हम X1 मान लेते हैं, और घेरा गया स्थान है 500 गन सेंटिमीटर, उसे हम Y1 मान लेते हैं, इसी प्रकार 200 डिब्बे, उसे हम X2 मान और उसके द्वारा जो खेरा गया स्थान है, उसे हम Y2 मान लेते हैं, अब हम इसे अनुपात के रूप में रखते हैं, क्योंकि अनुक्रमानुपाती विच्रण में हमेशा अनुपात एक जसा आता है, अनुपात में रखने के बाद हमें प्राप्त हो रहा है, 2 बटे 500 बरा और 200 का गुणा करना है हमें 500 से, 2 के साथ X जो गुणा के रूप में है, वहां से हमें 2 को पक्षांतर करके भाग के रूप में ले जाना है, अब हम इसे हल करेंगे, 200 में से 2 को भाग करेंगे तो हमें प्राप्त होगा 100, और 500 में जब हम 100 का गुणा करेंगे तो हमें इस प्रकार 200 डिब्बो को रखने के लिए जो स्थान चाहिए वह हमें प्राप्त हुआ है 50,000 घन सेंटीमीटर इस प्रकार बच्चों हम अनुक्रमानुपाती विच्रण से संबंधित प्रश्णों को हल करते हैं मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये जो भाग है समझ में अच्छे से आया होगा और इसी से संबंधित ग्रिह कारिय में आपको दे रही हूँ जो की खाली स्थान भरो के रूप में है पहला प्रश्ण है बच्चों दो राशियां परस पर खाली स्थान विच्रण करते हुए कही जाती है यदि वे एक साथ इस प्रकार बढ़े या घटे कि उनके संगत मानों का अनुपाद अचर हो यहाँ पर जो खाली स्थान है वहाँ पर आपको सही उत्तर भरना है इसी प्रकार दूसरा प्रश्ण है यदि दो राशियां X और Y अनुक्रमानुपाती है तो खाली स्थान अचर रहता है प्रश्ण तीन यदि 10 पैंसीलों का मूल्य 90 रुपए है तो 19 पैंसीलों का मूल्य खाली स्थान रुपए होगा चौथा प्रश्न है एक सम्च तुर्भुज की भुजा और उसका परिमाप खाली स्थान विच्रण में होंगे बच्चो मुझे उम्मीद है कि आपको अनुक्रमानुपाती विच्रण अच्छे से समझ में आ गया होगा आप इससे संबंदित ग्रिहकार्य करके मुझे अवश्य भेजिएगा अगली कक्षा में जिसमें हम इसी का भाग दो व्यूत क्रमानुपाती विच्रण के बारे में समझेंगे तब तक के लिए बच्चो गुडबाई